मातरम। दोस्तों आज के दिन हम बात करेंगे पांच बड़ी फिल्मों के Box office कंपैरिजन के बारे में और दोस्तों आपको बताएंगे कि ये चारों फिल्म हम सभी के बीच में Gadar 2 के हिंदी वर्जन कलेक्शन को टक्कर दे पा रही है या फिर नहीं। तो चलिए दोस्तों, मेरा नाम है आकाश, आप देख रहे हैं Av Box office. अगर आप भारत माता के बेटे हैं तो सब्सक्राइब करिए और अगर आपको ये सभी फिल्में अच्छी लगती है तो लाइक करिए। दोस्तों अगर हम बात करें सबसे पहले फिल्म KGF chapter 2 की, तो दोस्तों ये फिल्म एक मास एंटरटेनिंग एक्शन थ्रिलर फिल्म है जिसके अंदर आपको रवीना टंडन, रॉकिंग स्टार यश और संजय दत्त जैसे बेहतरीन और शानदार एक्टर काम करते हुए नजर आते हैं। वहीं पर दोस्तों फिल्म के अंदर आपको श्रीनिधि जैसी भी शानदार एक्टर काम करते हुए नजर आएगी। मूवी को डायरेक्ट कर रहे हैं प्रशांत नील सर, जो कि एक काफ़ी अच्छा डायरेक्टर है और जिनका नाम मशहूर है कम बजट में एक मेगा ब्लॉकबस्टर फिल्म को बनाने के लिए। जबकि दोस्तों मूवी KGF chapter 2 को प्रोड्यूस करा है विजय कीरागंडू ने और दोस्तों मूवी का बजट है केवल 100 करोड़ रुपए और मूवी ने पूरी दुनिया भर से 1250 करोड़ रुपए का ताबड़तोड़ कलेक्शन करा था। अब दोस्तों मूवी का बज़ और क्रेज कैसा है ये मुझको बताने की जरूरत नहीं, क्योंकि उस टाइम पे बच्चा हो, बूढ़ा हो, जवान हो, महिला हो, हर किसी की जीवान के ऊपर केवल एक ही नाम था, वो था KGF chapter 2 का। और दोस्तों मूवी ने जिस तरीके से कलेक्शन करे हैं ना, वो वाकई में काबिल तारीफ है। अगर अभी तक आपने फिल्म का पब्लिक रिव्यू नहीं देखा तो हमारे चैनल पर मिलेगा, आप जाके चेक कर सकते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म के कलेक्शन की, तो मूवी KGF chapter 2 ने अपने पहले दिन हिंदी वर्जन में कमाए तिरपन करोड़ पंचानवे लाख रुपए, जो कि काफ़ी अच्छी कमाई थी। फिल्म का जो पांचवें दिन का कलेक्शन रहा था वो था 25 करोड़ सत्तावन लाख रुपए का। छठे दिन का कलेक्शन रहा था 19 करोड़ 14 लाख रुपए का। और दोस्तों ये फिल्म अपने सातवें दिन ने जो कलेक्शन करा वो लगभग था 16 करोड़ 35 लाख रुपए का, जिसके चलते इस फिल्म ने हम सभी के बीच में अपने 7 दिनों में यानी कि पहले हफ्ते में 255 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर दिया। और दोस्तों फिल्म KGF chapter 2 बन गई ऑलरेडी सुपरहिट केवल हिंदी वर्जन में ही। और दोस्तों हिंदी वर्जन से ही फिल्म ने इतना अच्छा कलेक्शन कर लिया कि अपना बजट सारा रिकवर कर लिया। वहीं पर दोस्तों अगर हम बात करें हमारी दूसरी most action thriller film War के बारे में, तो दोस्तों वार एक काफ़ी बेहतरीन और शानदार मूवी है जिसके अंदर आपको टाइगर श्रॉफ, ऋतिक रोशन सर और दोस्तों काफ़ी शानदार शानदार एक्टर काम करते हुए नजर आते हैं। दोस्तों मूवी को डायरेक्ट करा था सिद्धार्थ आनंद ने, जो कि इसके पहले काफ़ी अच्छी अच्छी फिल्मों को डायरेक्ट कर चुके हैं और दोस्तों पठान मूवी को भी यही डायरेक्ट कर रहे हैं। फिल्म को प्रोड्यूस करा है आदित्य चोपड़ा ने और मूवी का बजट केवल 170 करोड़ रुपए था। जबकि दोस्तों मूवी को वर्ल्ड वाइडली चार करोड़ रुपए का कलेक्शन देखने के लिए मिला। दोस्तों मूवी का बज़ और क्रेज इतना अच्छा बना हुआ था कि ऋतिक रोशन सर के फैंस और टाइगर श्रॉफ के फैंस इस मूवी को देखने गए और इस मूवी का भी पब्लिक रिव्यू आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा। आपको जानकारी के लिए बता दें कि इस मूवी का जो बज़ था, जो क्रेज था ना, वो एकदम लॉयल था और दोस्तों ऑडियंस इस मूवी को देखने भी आई थी। यही कारण है कि वार मूवी ने अपने पहले दिन इक्यावन करोड़ साठ लाख रुपए की ओपनिंग ली। फिल्म ने अपने दूसरे दिन कलेक्शन से 50% डाउन करते हुए लगभग 23 करोड़ 10 लाख रुपए कमाए। फिल्म ने अपने तीसरे दिन 21 करोड़ 30 लाख रुपए का कलेक्शन करा और दोस्तों फिल्म ने अपने चौथे दिन 27 करोड़ साठ लाख रुपए कमा लिए थे, जिसके चलते दोस्तों फिल्म वार ने अपने पांचवें दिन 36 करोड़ 10 लाख रुपए कमाए, छठे दिन 20 करोड़ साठ लाख रुपए कमाए और दोस्तों सातवें दिन 27 करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए का आंकड़ा पार कर दिया, जिसके चलते इस फिल्म का पहले हफ्ते का इंडियन नेट कलेक्शन 208 करोड़ रुपए हो चुका था। यानी कि दोस्तों फिल्म वार भी एक काफ़ी अच्छी रही और दोस्तों फिल्म ने हिंदी वर्जन से ही अपना बजट रिकवर कर लिया था। इसी के साथ दोस्तों अगर हम बात करें हमारी आदि पुरुष फिल्म की, तो दोस्तों मूवी एक पेन इंडिया फिल्म थी जो कि हमारे रामचरितमानस के ऊपर दर्शाई गई थी। मूवी को डायरेक्ट करा था ओम रावत ने। मूवी का बजट था 500 करोड़ रुपए और फिल्म को प्रोड्यूस करा था भूषण कुमार ने। दोस्तों मूवी ने दुनिया भर से 450 करोड़ रुपए का कलेक्शन करा, जबकि दोस्तों मूवी को हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नाडा जैसी बड़ी बड़ी भाषाओं में रिलीज करा गया और मूवी को कुछ खास रिस्पॉन्स देखने के लिए नहीं मिला। वो सब की वजह आप सभी को पता है, मूवी के वीएफएक्स अच्छे नहीं थे, मूवी की स्टोरी को अच्छे से एक्सप्लेन नहीं करा, मूवी के अंदर जो रावण का लुक है उसको भी लोग ऑडियंस ने पसंद नहीं करा और दोस्तों मूवी के अंदर ऐसी ऐसी गलतियां हैं जो कि दोस्तों हर कोई नहीं करता, पर दोस्तों यहाँ पर ओम रावत ने करा और दोस्तों आदि पुरुष मूवी का सत्यानाश कर दिया। मूवी के अंदर आपको मेगा स्टार प्रभास सर, वहीं पर दोस्तों कृति सेनन जैसे शानदार और दमदार एक्टर काम करते हुए नजर आते हैं। इसी के साथ दोस्तों मूवी के अंदर विलन का जो रोल है वो उसको निभाया था सैफ अली खान ने, जिससे कहना गलत नहीं होगा कि स्टार कास्ट तो दमदार थी पर उसका उपयोग कैसे करते हैं वो ओम रावत सर को नहीं आया। दोस्तों अगर बात करी जाए तो आदि पुरुष मूवी के अंदर अपने पहले दिन का Indian net collection Hindi version का करा सैंतालीस करोड़ पच्चीस लाख रुपए का। फिल्म ने एक बार फिर से अपने दूसरे दिन का जो कलेक्शन करा हिंदी वर्जन में वो भी सैंतालीस करोड़ रुपए का ही था। फिल्म ने अपने तीसरे दिन कमाए अड़तीस करोड़ रुपए। फिल्म का चौथे दिन का कलेक्शन रहा आठ करोड़ पचास लाख रुपए। फिल्म का पांचवें दिन का कलेक्शन रहा पाँच करोड़ पचास लाख रुपए और दोस्तों फिल्म ने अपने छठे दिन तीन करोड़ अस्सी लाख रुपए का कलेक्शन करा, जिसके चलते दोस्तों फिल्म ने अपने सातवें दिन यानी कि अपने पहले हफ्ते के आखिरी दिन में दो करोड़ नब्बे लाख रुपए कमाए, जिसके चलते दोस्तों फिल्म का आदि पुरुष का अपने पहले हफ्ते का हिंदी का नेट कलेक्शन रहा एक सौ 32 करोड़ पंचानवे लाख रुपए और मूवी का बजट था 500 करोड़ रुपए। यानी कि दोस्तों फिल्म आदि पुरुष मूवी यहाँ पर रही ऑल टाइम डिजास्टर, क्योंकि आदि पुरुष की नेगेटिविटी और दोस्तों मूवी के जो विजुअल्स थे वो काफ़ी ज़्यादा खराब थे और इतनी अच्छी स्क्रिप्ट होने के बावजूद मूवी को इतने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन नहीं करा गया। तो दोस्तों अगर हम बात करें हमारी अगली फिल्म यानी कि Gadar 2 की, तो दोस्तों मास एंटरटेनिंग फिल्म Gadar 2 जिसको हम सभी के बीच में काफ़ी अच्छी तरीके से रिलीज़ करा गया। दोस्तों मूवी की एक बात तो मानना पड़ेगी कि मूवी का प्रमोशन नहीं करा गया, ना किसी यूट्यूबर्स को पैसे खिलाए गए, ना मूवी का तगड़ा प्रमोशन करा गया। उसके बावजूद भी मूवी का बज़ और क्रेज़ इतना बेहतरीन बना हुआ है, इतना बेहतरीन बना हुआ है कि मूवी की टिकट अपने सातवें दिन भी कम होने का नाम नहीं ले रहे। और आपको जानकारी के लिए बता दें कि मूवी अपने सातवें दिन भी ताबड़तोड़ कलेक्शन करते हुए नजर आ रही है। जबकि दोस्तों फिल्म गदर को हम सभी के बीच में काफ़ी अच्छा रिस्पांस देखने के लिए मिल रहा है इंडिया के अंदर। दोस्तों मूवी के अंदर आपको Sunny Deol, अमीषा पटेल, उत्कर्ष शर्मा जैसे बेहतरीन और दमदार एक्टर काम करते हुए नजर आएंगे। मूवी को डायरेक्ट करा है अनिल शर्मा ने और मूवी का बजट बताया जा रहा है केवल 100 करोड़ रुपए। और 100 करोड़ रुपए के बजट में मूवी को इतनी अच्छी तरीके से बना दिया गया कि जिसके क्या कहने। जी हाँ दोस्तों, बच्चा बच्चा बूढ़ा बूढ़ा हर कोई इस मूवी के गुणगान गाना है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं मूवी के Box office collection की। फिल्म ने अपने पहले दिन की ताबड़तोड़ ओपनिंग ली 40 करोड़ 10 लाख रुपए की। फिल्म ने अपने दूसरे दिन कमाए 43 करोड़ 8 लाख रुपए। फिल्म का तीसरे दिन का कलेक्शन रहा इक्यावन करोड़ रुपए का। और दोस्तों फिल्म ने अपने चौथे दिन कमाए 38 करोड़ 70 लाख रुपए, जिसके चलते दोस्तों फिल्म का जो पांचवें दिन का कलेक्शन है वो लगभग 55 करोड़ 40 लाख रुपए का देखने के लिए मिला। और दोस्तों ये फिल्म अपने छठे दिन लगभग 30 करोड़ रुपए का कारोबार करते हुए नजर आ रही है, जिसके चलते इस फिल्म का छह दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन दो सौ अट्ठावन करोड़ अंठानवे लाख रुपए हो चुका है। और अगर बात करें फिल्म के सातवें दिन के प्रिडिक्शन की, तो जिस तरीके से मूवी का बज़, क्रेज और ऑक्यूपेंसी देखने के लिए मिल रही है, फिल्म Gadar 2 अपने सातवें दिन लगभग 25 करोड़ रुपए तक की ओपनिंग ले सकती है, जिसके चलते दोस्तों फिल्म Gadar 2 हम सभी के बीच में अपने पहले हफ्ते का इंडियन नेट कलेक्शन दो सौ चौरासी करोड़ रुपए कर चुकी होगी। और दोस्तों मूवी का जो ग्रॉस कलेक्शन है वो 330 करोड़ रुपए बताया जा रहा है, जबकि दोस्तों फिल्म वर्ल्ड वाइड मार्केट में 390 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर चुकी है। तो दोस्तों यहां पर Gadar 2 का बज़ और क्रेज तो काफी तगड़ा बन चुका है और दोस्तों फिल्म भी ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हो चुकी है। पर दोस्तों बात करें यहां पर पठान मूवी की, तो दोस्तों पठान भी एक मास एक्शन थ्रिलर फिल्म थी जिसके अंदर आपको काफी तगड़े तगड़े एक्टर काम करते हुए नजर आए थे। जी हां दोस्तों, पठान मूवी जिसके अंदर आपको शाहरुख खान, दीपिका पादुकोण, जॉन अब्राहम, डिम्पल कपाड़िया और आशुतोष राणा जैसे शानदार और दमदार एक्टर काम करते हुए नजर आते हैं। दोस्तों मूवी को डायरेक्ट करा है सिद्धार्थ आनंद ने और फिल्म को प्रोड्यूस करा है आदित्य चोपड़ा ने। मूवी का बजट 225 करोड़ रुपए था और दोस्तों मूवी ने हम सभी के बीच में दुनिया भर से 1150 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर दिया था। और दोस्तों बात करें फिल्म के हिंदी वर्जन के कलेक्शन की, तो दोस्तों फिल्म पठान ने अपने पहले दिन हिंदी वर्जन में कमाए थे सत्तावन करोड़ रुपए। फिल्म ने अपने दूसरे दिन के कलेक्शन में एक बार फिर से उछाल बताई और दोस्तों कमाए हिंदी वर्जन में सत्तर करोड़ पचास लाख रुपए, जिसके चलते दोस्तों फिल्म ने अपने पांचवें दिन एक बार फिर से साठ करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए का ताबड़तोड़ कलेक्शन करा। पर दोस्तों फिल्म के छठे और सातवें दिन के जो कलेक्शन है वो डाउन हो चुके थे और दोस्तों फिल्म पठान ने अपने छठे दिन छब्बीस करोड़ छब्बीस करोड़ पचास लाख रुपए का आंकड़ा पार करा। वहीं पर दोस्तों फिल्म पठान ने अपने सातवें दिन हिंदी वर्जन में कमाए तेईस करोड़ रुपए, जिसके चलते इस फिल्म का सात दिनों का Indian net collection Hindi version का 330 करोड़ 25 लाख रुपए हो चुका था। और फिल्म पठान केवल हिंदी वर्जन में भी ही एक काफ़ी बड़ी ब्लॉकबस्टर हो चुकी थी। तो दोस्तों यहाँ पर गदर मूवी ने काफ़ी सारी फिल्मों को टक्कर दे दी है। जैसे कि दोस्तों आदि पुरुष को फिल्म ने हिंदी वर्जन में हरा दिया, फिल्म वार मूवी को भी फिल्म ने हिंदी वर्जन में हरा दिया और Gadar 2 ने केजीएफ चैप्टर 2 को भी हिंदी वर्जन में अपने पहले हफ्ते के इंडियन नेट कलेक्शन में हरा दिया। तो दोस्तों आपके ओपिनियन क्या है, आपको ये चारों फिल्में पसंद थी या फिर नहीं, कमेंट करके जरूर बताइएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।